वाहिगुर्ची का खालसा वाहिगुर्ची की फति मैं अमर्जुत कॉर्ड गुरु गोगन सिंग विद्या मंदर सीनिय सेकेंडरी स्कूल नुट्वारा साहिंदी विद्यार्थन 11 मीच मात विच पढ़ दी हां मैं आज आप सब जी नाल एक साखी सांजी करंचा रही हां जस्दा विशा है बेबे नान की जी बेबे नान की जी सिखी तिहास दी उहो मान योग हस्ति हां जीना ने सिख तरम दे संस्थापक रब्बी नूर गुर्णाने देव जीनू सबतो पहला फ्रुमात्मा दा रूप जान्या पाई कांसन नाबा नुसार बेबे नान की जीनू उहो पहली हस्ति हां जीना ने गुर्णाने देव जीनू अपना प्रान ही बलकि लुकाई दा पेर मन दे सं बेबे नान की जी घुरु जी तो उमर विच पांच साल वड़े सं अते आपने प्यार दियां तंदां बहुत भुणिया सं अते इस दियां कई उदार ना वी हन बेबे नान की जीदा जनव अपने नान के पिंट चाहल थाना बड़की जोला लहोर विच 1404 इस वेनू होया आप जीदे नाना राम जी, मामा किशन जी, अते नानी फिराई जी आपनों बहुत प्यार कर दे सं अते नान के रहेंड करके आप जीदा नान नान की ही राख दिता गया इतिहास कहरा अनुसार विबिनान की जीदा व्या 12 साल दी उमर विच सुल्तानपुर्दे निवासी जैराम जीनल कर दिता गया व्या उप्रन्थ जदो जैराम जीनल पता लगा कि दौलत खान दे मोदी खाने विच एक एहलकार दी जगा खाली है ता आपने गुरुजी नुँ उथे नौकरी दिवा दिती जदो दौलन्थ खाने गुरुजी नुँ विख्या ता आखन लगा कि ए ता कोई खुदाई पेगंबर लगदा है ए मोदी खाने दी कार के में संभालेगा गुरुजी कैन लगए खान कार ता उसकर तार दे हाथ है उड़नम सफल करन वाला ता ओह हुई है सुल्टानपूर विखे जदो गुरुजी नौकरी कर दे सी तो उथे संगत स्थापत करन विच बेबे नानकी जी ने एहम योगदान पाया जैराम जी बेबे नानकी जी दे गुरुणानक देव जी प्रती प्यार नूप पली पात जान दे सन अते आख्या कर दे सन तन परमेशर जी तन गुरुणानक जी तो वी तन है ते थोड़े तन असी वी हाँ कि साढ़ा तेरे नल संजोग है बेबे नानकी जी गुरुणानक देव जी पैंट होन करके जैराम जी आप जी दा बहुत आदर कर दे सन इतिहास विच एक कटना दा जिकर किता गया है कि गुरुणानक दी सस बीबी चंदो जी सुल्तानपूर में खे बेबे नानकी जी को लौन दी है ते आख्या दी है कि आप दा पराग ग्रेंग डस्ती वाल बिल्कुल त्यान नहीं दिन दा आप जी उसनों समझा के रखो पेबे नानकी जी जी जवाब तो उना दा अपने प्रापरती प्यार डोलता ते दिरता दा पता लगदा है तो आख दिहान कि मेरा पराग कोई गलत काम नहीं करदा चोर बेबे चंदों ची लाजवाब रह गई बेबे नानकी जी सिखी सिदा अडोलता अते द्रडता दी मुरत सन जदो गुरुची अपनी पहली उदासी ते पाई मर्दानी ना जान लगी तो उनाने पाई फरिंदे पास तो एक रबापन भाई जिस दी कीमत भी बेबे नानकी जी ने अदा कीती जो तो गुरुची पहली उदासी तो वापस आए ता सब तो पहला सुल्तान पूर रिखे बेबे नानकी जी को लाए जो दो वी गुरुची उदासी आते जान दे ता पिछो बेबे नानकी जी विछोडे विच बहबल हो उठ दी आप जी 1518 विच अकाल चलाना कर गए अते आप दा संसकार गुरुची ने अपनी हथी कीता बेबे नानकी जी 43 साल सुल्तान पूर विखे रहे अते आप दी याद नो ताजा करदा होया एक खूं तंदूर अते पैंट परादी दास्तान नो दर सौंदा एक मकान है वाहिगुची का खाल सा तूर्ची की फते